Karnataka की बीजेपी सरकार पर कांग्रेस लगातार हमलावर है। एक तरफ जहां बीजेपी के अपने ही नेता पार्टी का साथ छोड़ रहे हैं, तो वहीं 40 प्रतिशत करप्शन के आरोप में बीजेपी घिरती जा रही है। कांग्रेस अध्यक्ष Mallikarjun Kharge ने एक बार फिर बीजेपी को आईना दिखाते हुए PM Modi पर हमला बोला है। तो क्या कहा है खड़गे ने जिससे बीजेपी तिलमिला सकती है, आइए इस रिपोर्ट में देखते हैं। Karnataka में बीजेपी के अपने लगातार उसके साथ छोड़ रहे हैं, साथ ही अंदरूनी कलह से बीजेपी बैकफुट पर जाती नजर आ रही है। पूर्व सीएम Jagadish Shettar ने तो बीजेपी का साथ छोड़कर कांग्रेस का हाथ थाम लिया है। बीजेपी के ही कट्टावर नेता लक्ष्मण सावदी भी पार्टी छोड़ चुके हैं, जिससे बीजेपी को भारी नुकसान की संभावना है। इसी बीच एक इंटरव्यू के दौरान कांग्रेस अध्यक्ष Mallikarjun Kharge ने खुलासा किया है कि आखिर क्यों दोनों ने पार्टी छोड़ी है। उन्होंने कहा है कि जब Jagadish Shettar जैसे नेताओं को पता चला कि बीजेपी में कुछ गड़बड़ चल रही है, तो दूसरे लोग भी सोचने लगे कि पार्टी में कुछ ठीक नहीं है। सबको लगने लगा कि भाजपा अपने नेताओं को पूरी आजादी नहीं दे रही है, वो नेताओं को खत्म करना चाहती है, जैसे येदियुरप्पा, शेट्टार और लक्ष्मण सावदी। इन्हें यही लगा, इसीलिए उन्होंने पार्टी से किनारा कर लिया। वहीं Mallikarjun Kharge ने बताया कि बीजेपी जैसे वोट बटोरती है और कमीशन कौन अपूर्व करता है। उन्होंने कहा कि आप कब तक पीएम के नाम पर वोट लोगे? क्या मोदी Karnataka के सीएम बन जाएंगे? क्या अमित शाह Karnataka के गृह मंत्री बन जाएंगे? Karnataka के लोकल इशू भी हैं, तो आप ये भी मान लो कि Karnataka में 40 प्रतिशत कमीशन वाली सरकार है, उसे कमीशन मोदी ने ही अप्रूव किया है। आप गुजरात में देखो, हिमाचल में देखो, नागालैंड, मणिपुर में भी बीजेपी कहती है कि मोदी को देखकर वोट दो। क्या मोदी हर जगह है? आपको अपने काम के नाम पर वोट लेना चाहिए। दलितों के लिए, एससी लोगों के लिए क्या किया? इंदिरा गांधी के समय में दलितों को सम्मान मिलता था, हर जगह उचित पद मिलता था। खड़गे ने यहां तक कहा कि पार्टी के एक चेहरे पर हर जगह चुनाव लड़ रही है, लेकिन विकास पर चुनाव नहीं लड़ती। तो Mallikarjun Kharge ने खुलकर PM Modi पर हमला बोलते हुए Karnataka में बीजेपी को आईना दिखाया है। अब देखना होगा कि इस पर बीजेपी की क्या प्रतिक्रिया आती है। db live ki report.